ओके, अब हमने जो है ना डिस्कस करनी है autoregulation of GFR. Autoregulation को डिस्कस करने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि एक अपरेटस पड़ा हुआ है हमारे पास किडनी के नेफ्रॉन के अंदर, वो कौन सा अपरेटस है, ठीक है। जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस है इसका नाम। हमने बेसिक कोर स्ट्रक्चर देख लिया है कि एक अफेरेंट एंड है और एक ईफेरेंट एंड है। जो अफेरेंट और ईफेरेंट आर्टीरियोल्स है ना, ये एक आर्टीरियल फॉर्क जनरेट करवाती हैं और उसके दरमियान में हमारे पास डिस्टल जो कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल थी वो लाई कर रही होती है। इस डिस्टल कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल के अंदर एक सेल का रीजन होता है जिसको हम कहते हैं कि हमारे पास macula densa है, ठीक है। और ये जो है ना सेंस करता है the incoming sodium जो हमारे पास ट्यूबुलर फ्लूइड के अंदर आता है उसको सेंस करता है। उसके अलावा इन macula densa के आगे ना एक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर मेसेंजियल सेल्स पड़े हुए होते हैं जो यहाँ पर शो नहीं किए हुए लेकिन मैंने ड्रॉ कर दिए हैं। ये बेसिकली जो आर्टीरियल फॉर्क हमारे पास ईफेरेंट और आफेरेंट आर्टीरियोल बना रहे हैं और बीच में डिस्टल कन्वोलेटेड ट्यूब्यूल को ऑक्यूपाई किए हुए हैं, इसको मेंटेन करता है, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास जो थर्ड चीज़ आती है इसमें वो है जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स। वो हमारे पास in the walls of afferent and efferent arteriole पड़े हुए होते हैं, they store and secrete renin, ठीक है। So this is the juxtaglomerular apparatus. अब हमारे पास ऑटो रेगुलेशन किस तरह से होती है GFR की? सबसे पहला रिस्पॉन्स जो है वो तो हमारे पास myogenic response है। Myogenic response के केस में क्या होता है कि सपोज़ हमारे पास आर्टीरियल ब्लड प्रेशर ज़्यादा है बॉडी के अंदर, आर्टीरियल ब्लड प्रेशर ज़्यादा था तो इसका मतलब है कि हमारे पास रीनल प्लाज्मा फ्लो जो है वो भी ज़्यादा होगा। जब हमारे पास फ्लो ज़्यादा होगा तो अफेरेंट एंड के ऊपर आर्टीरियल ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा होगा। जब ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है उसकी वजह से हमारे पास जो अफेरेंट एंड की वॉल्स थी, ठीक है, Afferent arteriole था उसकी वॉल्स थी, वो ज़्यादा इससे बात है जब उसमें से ब्लड फ्लो ज़्यादा गुजरेगा वो स्ट्रेच करेंगी, अपनी ओरिजिनल पोजीशन से थोड़ा सा पीछे हटेंगी, ठीक है। उसके स्ट्रेच उसके स्ट्रेच की वजह से हमारे पास जो स्ट्रेच रिसेप्टर्स होते हैं within the walls of afferent arterioles वो सेंस करते हैं इस चीज़ को। उसकी वजह से वोल्टेड वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल्स खुलते हैं। कैल्शियम चैनल्स जो हैं वो हमारे पास एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से आते हैं और उनका इन्फ्लक्स होता है और उसकी वजह से हमारे पास कंट्रैक्शन हो जाती है within the smooth muscle cells of the in the walls of the afferent arterioles, ठीक है। तो फिर वेजो कंस्ट्रिक्ट कर जाते हैं, हमारे पास जो वॉल्स हैं वो वापस अपनी ओरिजिनल जगह पे चले जाते हैं, यानी कि इतना स्ट्रेच करके पीछे तक आई थी वो वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे चली जाती हैं। इसकी वजह से जब वो वेजो कंस्ट्रिक्ट करती हैं तो रीनल प्लाज्मा फ्लो उसमें से फिर कम गुजरेगा और जब रीनल प्लाज्मा फ्लो कम गुजरेगा तो जो GFR हमारे पास रीनल प्लाज्मा फ्लो के इंक्रीज़ होने से इंक्रीज़ हुआ था वो ऑटोमेटिकली हमारे पास डिक्रीज़ कर जाएगा, ठीक है। So this is how the myogenic autoregulation जो है वो हमारे पास यहाँ GFR को कंट्रोल कर रही होती है, because जब आर्टीरियल ब्लड प्रेशर हमारे पास इंक्रीज़ हुआ था GFR भी इंक्रीज़ हो गया था because of the increase in renal plasma flow. लेकिन जब रीनल प्लाज्मा फ्लो इंक्रीज़ हुआ था ऑटोमेटिकली हमारे पास in the wall of the artery smooth muscles जो सेल्स थे उन्होंने कंट्रैक्ट किया, उन्होंने कंट्रैक्ट करके वेजो कंस्ट्रिक्शन की, वेजो कंस्ट्रिक्शन की तो रीनल प्लाज्मा फ्लो डिक्रीज़ कर गया एंड जब रीनल प्लाज्मा फ्लो डिक्रीज़ किया तो GFR भी ऑटोमेटिकली डिक्रीज़ हो गया। ठीक है, the next response जो है वो हमारे पास, सॉरी उससे पहले हम मैंने एक ये पिक्चर डाली हुई है, इसके अंदर भी यही दिखाया हुआ है कि जब रीनल प्लाज्मा फ्लो इंक्रीज़ किया तो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर इंक्रीज़ कर गया, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर इंक्रीज़ किया तो GFR भी इंक्रीज़ कर गया। ठीक है, इसकी वजह से क्या हुआ, जब रीनल प्लाज्मा फ्लो इंक्रीज़ हुआ स्ट्रेच रिसेप्टर्स जो थे in the vascular smooth muscle cells उन्होंने इनिशिएट की वेजो कंस्ट्रिक्शन। ठीक है, आर्टीरियल वॉल्स जो हैं वो कंस्ट्रिक्ट कर गई, उनकी वजह से रीनल प्लाज्मा फ्लो जो है डिक्रीज़ हुआ और ग्लोमेरुलर कैपिलरीज के अंदर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर डिक्रीज़ हुआ और फिर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो था वो भी डिक्रीज़ हो गया एंड ऑटोमेटिकली टूवर्ड्स नॉर्मल आ गया। डिक्रीज़ का मतलब ये नहीं है कि अपनी ओरिजिनल और या नॉर्मल लेवल से वो कम हो जाता है, कि जितना हमारे पास इंक्रीज़ हुआ था अबव नॉर्मल उससे आकर डिक्रीज़ कर जाता है एट the normal level. इस तरह से हमारे पास GFR मेंटेन होता है। ठीक है, next thing is the tubulo glomerular feedback. ठीक है, इसके अंदर क्या होता है कि हमारे पास सपोज़ बॉडी के अंदर आर्टीरियल प्रेशर जो है वो कम है, ठीक है, आर्टीरियल प्रेशर कम है तो हमारे पास जो रीनल प्लाज्मा फ्लो है वो भी कम होगा। जब रीनल प्लाज्मा फ्लो कम होगा तो हमारे पास ग्लोमेरुलर कैपिलरीज के अंदर जो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है वो भी कम होगा। जब हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कम होगा GFR हमारे पास कम होगा। ठीक है जी, GFR हमारे पास कम हो गया। इसका मतलब है GFR कम है और हमारे पास जो ट्यूबुलर फ्लूइड मूव कर रहा है विद इन the tubules वो भी स्लोली मूव कर रहा है। स्लोली मूव करेगा तो स्लोली मूव करने की वजह से उसके अंदर से जो सोडियम और वाटर है उसकी रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, from the proximal convoluted tubule, क्योंकि स्लोली मूव कर रहा है फ्लूइड तो उसको रीअब्जॉर्ब करने का टाइम भी ज़्यादा मिल जाता है, सोडियम हमारे पास रीअब्जॉर्ब कर जाता है। ठीक है, अब macula densa मैंने एक चीज़ बताई थी ऊपर, जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस के अंदर थी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में पड़ी हुई थी। Macula densa क्या करता है, macula densa senses कि सोडियम जो है हमारे पास कम आ रहा है। क्यों? क्योंकि सोडियम जो है वो तो रीअब्जॉर्ब हुई जा रहा है, ट्यूबुलर फ्लूइड जो है वो स्लोली पास कर रहा है और उसकी वजह से सोडियम जो है वो रीअब्जॉर्ब हो जाता है। अब sodium that reaches the macula densa वो हमारे पास कम है। अब macula densa ने ये सिग्नल देना है, वो क्या करता है, Afferent आर्टेरियोल को डायलेट करवाता है। ठीक है, उसकी वेजोडाइलेशन करवाता है, उसकी रेजिस्टेंस को डिक्रीज़ करवाता है ताकि वहाँ से जो रीनल प्लाज्मा फ्लो है वो इंक्रीज़ करे। ठीक है, रीनल प्लाज्मा फ्लो इंक्रीज़ करेगा, अल्टीमेटली हमारे पास ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ करेगा एंड जब हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर इंक्रीज़ करेगा तो अल्टीमेटली GFR भी इंक्रीज़ करेगा।
ठीक है। So this is how afferent arteriole plays its role. और साथ ही साथ macula densa ने क्या करना है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स को कहना है कि वो रेनिन बनाए। रेनिन जो है वो फिर एंजियोटेंसिन टू की फॉर्मेशन करवाते हैं। We know very well कि वो किस तरह से होती है। और एंजियोटेंसिन जो है it basically acts on efferent end of the glomerulus और ईफेरेंट एंड के ऊपर रेजिस्टेंस करवाता है, ठीक है, माइल्ड सी रेजिस्टेंस करवाता है ताकि हमारे पास जो रीनल प्लाज्मा फ्लो है वो अल्टीमेटली इंक्रीज़ हो। जब रीनल प्लाज्मा फ्लो इंक्रीज़ होगा ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर इंक्रीज़ होगा, और जब जब ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर इंक्रीज़ होगा तो GFR भी हमारे पास इंक्रीज़ होगा, ठीक है। सो दिस इज़ हाउ हमारे पास ट्यूबुलो ट्यूबुलो ग्लोमेरुलर feedback हो रहा है। उसके अलावा myogenic response जो है वो भी हमने डिस्कस कर लिया है और जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस भी डिस्कस कर लिया है, ठीक है।